सब्सक्राइब करें city news jharkhand व पाएं झारखंड की तमाम खबरें।
त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का शोर है, चारों तरफ गांव में हाहाकार है, वो भी वोट का। चुनावी जो है हर जगह बिगुल बजते ही चुनावी का माहौल जो होता है तब्दील हो जाता है पूरे गांव में। चुनाव चाहे चौक हो, चौराहा हो, चाहे की चुस्की के साथ भी सिर्फ चुनावी चर्चा हो रही है। और इसी चुनावी चर्चा के बीच चुनाव के तमाम प्रत्याशी जो प्रत्याशी हैं वो मैदान में उतर चुके हैं और अपना अपना भाग्य आजमा रहे हैं। तमाम जो प्रत्याशी हैं घर घर जाकर अपने पक्ष में लोगों से वोट की अपील कर रहे हैं और कई वायदे कर रहे हैं। हम आज पहुंचे हैं तरहसी प्रखंड अंतर्गत उदयपुरा वन पंचायत में। यहाँ पंचायत समिति सदस्य के पद पर हैं शकुंतला देवी। बता दें शकुंतला देवी के बारे में कि इनके जो मतलब कह सकते हैं भतीजे जितेंद्र कुमार, जो पलामू संसदीय सीट से चुनाव लड़ चुके हैं। ये कोई चेहरे के मोहताज नहीं है, ये अपने मतलब पहचान के मोहताज नहीं है। एक चर्चित चेहरा है जो इनके साथ एक भतीजा मतलब कह सकते हैं चाची का भतीजा उनके साथ खड़ा है, जो हर तरह से मदद के लिए तैयार है और क्षेत्र में दौड़ रहे हैं। चुनाव का साथ साथ अपने अपने चुनावी जीत का तो दावा कर ही रहे हैं, साथ ही साथ वो ये बात की भी कर रहे हैं कि ये जगह मजबूत होगी तो आने वाले चुनाव में जो यहाँ एक बेस बनेगा। चूँकि ये पद जो है चुनाव के बाद पंचायत समिति एक पद के बाद ये चुनाव में प्रमुख के भी दावेदार भी हो सकते हैं। ऐसे में जितेंद्र जी से सबसे पहले बात करेंगे कि जितेंद्र जी, मतलब चाची के लिए आप कितना जोर लगा रहे हैं। सबसे पहले तो आपका स्वागत है, पलामू की जनता देख रही है, आपका चेहरा चर्चित चेहरा है, तो आप अपने चाची के लिए कितना जो है जोर शोर लगा रहे हैं?
बहुत बहुत धन्यवाद विकास जी। आप पंचायती चुनाव जो हमारे उदयपुरा वन ग्राम पंचायत क्षेत्र में 24 मई को जो है वोट का दिन निर्धारित हुआ है और उस दिन जो है मुझे पूरा भरोसा और विश्वास है कि 24 मई को जो मतदान होना है वो वो हमारी जो प्रत्याशी हैं श्रीमती शकुंतला देवी जी, उनके पक्ष में जो है उदयपुरा वन में जो भी गांव हैं वो तिलडीहा, मटपुरी, नावाडीह, इसके अलावा जो है लकड़ाई हुआ और तमाम जितने भी गांव हैं चाहे बरकोमा हो या बेदानी खुर्द हो, ये तमाम हमारा जो गांव है और उदयपुरा वन पंचायत में जो है तेरह मतदान केंद्र हैं। मुझे पूरा भरोसा और विश्वास है कि तेरह मतदान केंद्र पर हमारा जो चुनाव चिन्ह है मोतियों का हार, जो क्रम संख्या चार पर है बैलेट पेपर के, उस पर जो है उदयपुरा वन पंचायत की तमाम जनता जो है चौबीस मई को जो है हमारे पक्ष में मतदान करेगी और हम लोग भारी बहुमत से यह जो ग्राम पंचायत का जो चुनाव है, पंचायत समिति सदस्य का जो चुनाव है, वो हम भारी बहुमत से चुनाव जीतेंगे, क्योंकि जनता का जो जनादेश है, जो हमारी लोकप्रियता है, यह जो है इस चुनाव से पहले ही जो है हमने इस क्षेत्र में घूम घूम कर जो है लोगों के लिए काम किया है, सहयोग किया है। इसलिए मुझे परोस भरोसा और विश्वास है कि हम इस क्षेत्र के जो जनता है उसके सुख दुख में शामिल हुए हैं। जहाँ भी मुझे निमंत्रण मिला है, जिस कार्यक्रम में, वहाँ हम शरीक हुए हैं। इस भरोसा और विश्वास पर मुझे यह चौबीस मई का जो मतदान है निर्धारित, वो मतदान हमारे पक्ष में होगा। और पंचायत समिति सदस्य निर्वाचित होने के बाद हमारा जो तरहसी प्रखंड प्रमुख का जो पद है वो अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है, इसलिए हम जो है तरहसी प्रखंड प्रमुख के भी जो है प्रबल दावेदार हैं। और मुझे भरोसा और विश्वास है कि हमारे तरहसी प्रखंड अंतर्गत जो सोलह जो है पंचायत सद पंचायत समिति सदस्य जो निर्वाचित होकर आएंगे, उन सोलहों पंचायत समिति सदस्य से जो है हमारा ये आग्रह और निवेदन जो है होगा कि हमारा जो यह तरहसी प्रखंड प्रमुख का जो पद है उसमें हमारा सम, वो सहयोग और समर्थन करें। तो इसलिए हम आप लोगों का जो है हृदय से आभार प्रकट करते हैं कि आप लोग जो है आ, हम लोगों को इस योग्य समझे कि आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से, सिटी न्यूज़ के माध्यम से जो है अपने व्यूअर्स को, हमारे क्षेत्र के जो व्यूअर्स हैं उनको जो है हमारी संदेश पहुंचाने का काम कर रहे हैं। इसलिए जो है अंत में यह कहकर अपनी बातों को समाप्त करते हैं।
नहीं, बात कैसे समाप्त, हम तो सवाल आपसे भी पूछेंगे ना।
जी जी।
सवाल ये है कि जनता आपको वोट देगी तो क्यों दे?
जी। जी।
जैसे आपने कहा कि सुख दुख का हम सफर रहे, तो क्या लगता है कि पिछले जो यहाँ से जनप्रतिनिधि रहे हैं उनका कार्यकाल का क्या मतलब, उनका जो क्या लगता है कि जो विकास होनी चाहिए कितना उसमें लगता है कि क्या कमी महसूस होता है?
जी। जी। आ, ये जो पंचायत चुनाव अभी जो हमारे क्षेत्र में जो है हो रहा है, ये इस चुनाव से पहले हम जनवरी में जो है इस क्षेत्र में जो है क्रिकेट क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन भी हम किए थे। उसे, उस दरमियान जो है हम तरहसी प्रखंड में जो हमारा सोलह पंचायत समिति का जो पद है, उन सभी जो है पंचायत क्षेत्र में जो है हम, जो है मेरा भ्रमण हुआ है। हम लगभग लगभग सभी जो है सोलह पंचायत क्षेत्र में जो है जाने का काम किए। और मुझे यह कहने में जो है दुख जो है महसूस हो रहा है, यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि गोइंदी से लेकर आप अगर गोइंदी से शुरू करते हैं, हमारा अंतिम छोर है वो तरहसी प्रखंड का गोइंदी पंचायत। गोइंदी से हम आगे बढ़ते हैं तो उदयपुरा टू है, इसके अलावा जो है नौगढ़ है, सोनपुरा है और मंझोली है। ये तमाम जो भी गुरहा है, ये तमाम जो भी हमारा जो पंचायत है तरहसी प्रखंड अंतर्गत, तो तेरह पंचायत जो है तरहसी प्रखंड में हमारा जो है तेरह पंचायत तो ज़रूर है, लेकिन इन तेरह पंचायत में जो है सोलह पंचायत समिति सदस्य का पद है। तीन पंचायत जो है वहाँ दो जो है पंचायत समिति सदस्य का पद है। जैसे अरका में जो है दो पंचायत समिति सदस्य का जो है निर्वाचन होना है, मंझौली में दो होना है और पाठक पगार में दो होना है। ऐसे तो तरहसी प्रखंड में तेरह पंचायत हैं, लेकिन तीन पंचायत में जो है पंचायत समिति सदस्य का दो दो पद है। तो कुल मिलाकर जो है सोलह पद के लिए जो है पंचायत समिति सदस्य का निर्वाचन होना है तरहसी प्रखंड से। तो हम तमाम जगह जो हम मैच, जो हमारे क्रिकेट टूर्नामेंट जो है हम सफल आयोजन किए, उस दरमियान जो है हम क्षेत्र में जब हम भ्रमण किए तो जो बुनियादी जो समस्या है, जैसे बुनियादी समस्या सड़क का है, सड़क जो है कहीं भी जो है अच्छी स्थिति में नहीं है। हम यहाँ से अगर गोइंदी जाते हैं तो हम लोग को जाने में एक घंटा समय लगता है, रोड है ही नहीं है। तो अभी जो है आज़ाद, देश आज़ाद होने के बाद उन्नीस सौ बावन से इस क्षेत्र में चुनाव हो रहा है। उन्नीस सौ बावन के बाद से अभी तक जो है हमारा जो है पाकी विधानसभा क्षेत्र जो है या तरहसी प्रखंड का जो क्षेत्र है वो पिछड़ा हुआ क्षेत्र है। तमाम तरह की बुनियादी जो है यहाँ समस्या है। हम जैसे अभी रोड की बात कहें, अगर आप भी अगर कभी अवसर मिले तो गोइंदी या हम जो क्षेत्र का नाम बताएं, जो भी पंचायत का, आप जाइएगा तो आपको सड़क जो है जर्जर स्थिति में मिलेगा। तो हम तरहसी प्रखंड प्रमुख जो है अगर बन जाते हैं, अगर जो है हमारे पक्ष में जो है मतदान होता है प्रमुख पद में, तो निश्चित रूप से हम क्षेत्र की जनता को भरोसा दिलाते हैं कि हमारा जो मकसद है इस चुनाव में आने का, मकसद सिर्फ इतना है कि हम लोगों की सेवा करना चाहते हैं, वो भी निस्वार्थ। और तरहसी प्रखंड की जो अभी स्थिति है, यदा कदा कभी कभी हम प्रखंड जाना होता है तो यहाँ जो है जिस तरह का भ्रष्टाचार है प्रखंड में, आम आवाम की जो परेशानी है, आम आवाम जो परेशानी झेल रहे हैं, जो दैनिक कार्य है, दैनिक कार्य का मतलब जो है जाति है, जो स्थानीय अगर जिसको ज़रूरत है, ये सब रूटीन वर्क हम कहेंगे इसको। वो रूटीन वर्क के लिए भी लोग जो है प्रखंड का चक्कर लगा रहे हैं। दो महीना, चार महीना, छः महीना से लोग जो है चक्कर लगा रहे हैं। कोई पदाधिकारी जो है जो है गरीब जनता की बात सुनने को तैयार नहीं है। तो हमारा मकसद सिर्फ इतना है कि इस क्षेत्र में जो भी भ्रष्टाचार है, भ्रष्टाचार इसलिए है कि लोग, लोगों का काम नहीं करके लोगों के काम को इसलिए विलम्ब किया जाता है कि लोग जो है पदाधिकारी तक पहुँचे या उनके उनके जो भी लोग हैं पदाधिकारी वहाँ तक जो है बात पहुँचे कि भाई हमारा काम क्यों नहीं हो रहा है। हो सकता है उनका कोई शर्त होगा, शर्त पूरा करने के बाद काम जो है किया जाता होगा पदाधिकारी के स्तर पे। तो ये तमाम जो बातें हैं इसको हम जो है बहुत जो है गंभीरता से लिए हुए हैं अपने मन में। हमारे मन में ये भाव है कि ये तमाम जो जनता की समस्या है इसको जो है हम दूर करेंगे और वो भी निस्वार्थ। हमारे स्तर पर जो भी अगर सरकार के स्तर पर, प्रमुख के स्तर पर जो भी योजना आता है और जो भी हम योजना आवंटित करेंगे उसमें जो है हमारा किसी भी तरह का जो है कोई कमीशन जो है, कमीशन की बात जो है सामने नहीं आएगा क्षेत्र में।
सवाल उठता है कि आखिर भ्रष्टाचार इतना रहा तो क्या पूर्व के जनप्रतिनिधियों ने इस पर कोई मतलब ध्यान नहीं दिया या यह कहे कि उनकी मनमानी रही, यही वजह है कि लोगों में आक्रोश है?
जी।
क्या लगता है?
देखिए, आप एक वाकया मुझे याद है, आप कुछ जो है हमारा काम था प्रखंड में, तो उस समय आप मैंने अपने आँखों से जो देखा प्रखंड की स्थिति, तरहसी प्रखंड प्रमुख का जो पद है वो प्रखंड का जो है मुखिया होने का नाते, प्रमुख होने का नाते, हेड होने का नाते, प्रोटोकॉल के तहत जो है प्रोटोकॉल ये कहता है कि बीडीओ चूँकि प्रखंड के सचिव होते हैं, मतलब प्रमुख के सचिव होते हैं और प्रमुख जो अध्यक्ष होते हैं कमेटी के, लेकिन जो है हम जब वहाँ गए प्रखंड में तो हम प्रमुख को देखे कि बीडीओ का कार्यालय में जो प्रमुख बैठे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं प्रोटोकॉल का उल्लंघन हुआ है। उल्लंघन इसलिए होता है जब कहीं ना कहीं या पदाधिकारी से आपका साठगांठ होता है। नियम यह कहता है कि प्रखंड विकास पदाधिकारी को जो है प्रमुख के जो है कार्यालय में आना, चैम्बर में आना चाहिए था, लेकिन हमने प्रमुख को जो है बीडीओ के कार्यालय में कुर्सी लगा के बैठे हुए देखा, और वो भी किनारे की कुर्सी पे, सामने की कुर्सी पे, बीडीओ के सामने।
चैम्बर में आना चाहिए, आना चाहिए।
तो ऐसी स्थिति में जो है हम कैसे मान लेंगे कि जो है इस प्रखंड में जो है गरीब जनता का काम जो है प्रमुख के स्तर पर किया जा सकेगा? ये संभव ही नहीं है।
यानी यानी गरीबों की आवाज़ को, गरीबों के कामों को अभी तक इस मतलब एक मतलब कह सकते हैं प्लेटफॉर्म पर नहीं लाया गया।
नहीं, नहीं लाया गया है। हम ये तो हम निश्चित तौर पर कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो है प्रमुख का जो है उदासीन रवैया कह लीजिए या पदाधिकारी से साठगांठ कह लीजिए, जिस कारण जो है जनता का काम जो है यहाँ नहीं हो पाया, क्षेत्र की जनता उपेक्षित रहे।
एक मिनट हम आपसे बात कर सकते जी, आप जब जा रही हैं अभी फ़ील्ड में तो क्या बोलती हैं महिलाएँ आपसे?
महिला सब बोलते हैं कि का कौन देखिए हमको सहयोग करके पूरा हमको अथी कीजिए।
हाँ, तो क्या बोलती हैं उनको, मतलब जैसे कि वोट देने के लिए?
सब हम हम जो हम पूरा हम मैदान में उतर गए हैं पूरा उनको सेवा सत्कार करेंगे।
हाँ, वोट देने के लिए बोलते हैं वो सब, मतलब आपको लगता है कि चुनाव आप जीत रहे हैं?
जितना का कौन सब नली नाला हो गया हाँ वोट देंगे आपको वोट हाँ हाँ जीत रहे हैं चुनाव।
अच्छा जितेंद्र जी, एक बात बताइए, जिस तरह से मतलब लोगों में आपने कहा कि भ्रष्टाचार है तो आक्रोश देखने को मिल रहा है पीछे,
हाँ हाँ आक्रोश जैसे देखिए पूर्व के पूर्व में जो भी जनप्रतिनिधि अभी यहाँ रहे इस क्षेत्र में, उन उन लोगों के वजह से, उन लोगों के उदासीन रवैया के वजह से ये दंश जो है हम लोग जैसे ईमानदार लोगों को झेलना पड़ता है। लोग ये हमसे कहते हैं कि उनका तो जिता दिली, दस साल जो है मुखिया जी के जिता दिली, दस साल सरपंच के जिता दिली, दस साल जो है पाँच साल प्रमुख के जिता दिली, लेकिन हम लोग का कोई काम नहीं हुआ, हमने का क्या काम हुई है। ये हम लोग जैसे लोग जो अभी तक किसी पद पर जो आसीन नहीं हुए हैं, हम लोगों को जो है उन लोगों का कोभाजन बन, बन, बनना पड़ता है उन लोगों की वजह से। जो वैसे जो है जनप्रतिनिधि जो जनता के सुख दुख में जो है नहीं साथ रहे, उन लोगों की जो बुनियादी समस्या है उनका समाधान नहीं किए, जिस उसका कोभाजन हम हम लोग जैसे जो है ईमानदार जो है छवि वाले जो है व्यक्ति को जो है या पर, जो है प्रत्याशी को जो है उझलना पड़ता है।
उसका उपार्जन मतलब सवाल उठता है कि भ्रष्टाचार है तो आखिर किसके बदौलत है? भ्रष्टाचार बढ़ा तो उसमें जनप्रतिनिधियों ने क्यों नहीं उस पर मतलब अंकुश लगाया? पिछले के जो जनप्रतिनिधि थे उन्होंने अगर अच्छे काम किए रहते तो शायद जनता में ये मतलब जो है संदेश अच्छा जाता। तो आखिर जनता को जनता को काम होना चाहिए और जनता जिस विश्वास के साथ अपना वोट देती है तो वो उम्मीद करती है कि जो जनप्रतिनिधि बने उनके विश्वास पर खरा उतरे। लेकिन चुनाव के फिर चुनाव की बातें आ रही है तो चुनाव में वायदे होंगे, फिर बातें कही जाएगी, ऐसे में आप फिर कैसे निपटेंगे? क्योंकि चुनाव है, आरोप प्रत्यारोप लगेगा, फिर वायदे किए जाएंगे, वैसे वैसे कई लोग मैदान में आएंगे। कहते हैं ना कि बरसात आता तो मेढक टटराते हैं, चुनावी बरसात आते हैं तो नए नए नेता पैदा होते हैं, नए नए समाज सेवी पैदा होते हैं। तो ऐसे लोगों से आखिर कैसे निपटिएगा आप?
देखिए, मेरा मानना है कि हिंदुस्तान की जो ये धरती है ये वीरों से कभी खाली नहीं रहा है। और हम ये आपसे कहना चाहते हैं कि हमारा जो उदयपुरा वन पंचायत जो है, यहाँ भी कोई ना कोई वीर जो है इस इस भूमि से जन्म लेगा और वो वीर जो है प्रमुख बनेगा और वो इस क्षेत्र के लोगों का काम करेगा। उस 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 मतलब नालायक लोगों में भी कोई ना कोई लायक जन्म लेता लेते रहा है इस देश में। हम ये नहीं कह सकते हैं कि सभी लोग जो है वो लायक नहीं हैं।
लेकिन कोई एक तो मसीहा बने।
को हाँ, लेकिन कोई ना कोई एक मसीहा जो है उसका जन्म होता है इस पृथ्वी पे।
अच्छा, अब मतलब सवाल अब यही है कि मतलब वायदे होंगे, फिर वायदे किए जाएंगे, लोगों से कहे जाएंगे कि भाई वोट दीजिए, हम आपके लिए काम करेंगे, तो आप क्या आश्वासन दे रहे हैं?
नहीं, हम तो जहाँ भी गए हैं तो हमने जनता से कोई कमिटमेंट नहीं किया आज तक। कमिटमेंट इसलिए हम नहीं करते हैं, हमारे तरफ से कोई घोषणा पत्र जारी इसलिए नहीं हुआ है क्योंकि लोग जब दो लोगों का मिलन होने का आधार जो होता है, सबसे पहले नज़र से नज़र का जो है मिलन होता है। जनता का जो नज़र है और एक प्रत्याशी का जो नज़र है, दोनों के बीच एक भाव होता है। जब नज़र से नज़र मिलता है तो एक भाव उत्पन्न होता है और भाव के वजह से जो है जनता के पास जो है एक सोचने समझने की क्षमता जो है उत्पन्न हो जाती है। और जनता का जनादेश जो है ये हम मानते हैं कि जनता का जो भरोसा होता है वो निश्चित रूप से एक मतलब सही व्यक्ति के लिए ही होता है। ये अलग बात है, ये दिगर बात है कि समय के साथ जो है वो एक अच्छा व्यक्ति जो है वो बदल जाता है, लेकिन जनता जो है हमेशा एक सच्चे और अच्छे व्यक्ति के के लिए ही मतदान करती है, ये मेरा मानना है।
बदल जाता है। जनता उम्मीद पर देती है वोट और अच्छे समझ के देती है। अलग बात है कि चुनाव जीतने के बाद लोग बदल जाते हैं, लेकिन इस विश्वास के साथ हम मैदान में हैं कि इस बार कोई मतलब ऐसी बातें नहीं होगी और जनता का हमें साथ मिला तो वो तमाम विकास के कार्य होंगे, वो तमाम भ्रष्टाचार खत्म होंगे जो अभी तक होते आ रहे हैं। यही कहना है जितेंद्र जी का। जो शकुंतला देवी जो यहाँ उदयपुरा वन से पंचायत समिति सदस्य के पद पर खड़ी हैं, तो वो उनका भतीजा हैं जितेंद्र जी, जो बता दें पलामू संसदीय सीट से भी अपने भाग्य आजमा चुके हैं और लगातार ये संघर्ष करते रहे हैं। इनका राजनीतिक मतलब कह सकते हैं कि राजनीतिक आज से नहीं, बहुत छोटे उम्र से राजनीति कर रहे हैं और लगातार ये पलामू की जनता से जुड़ कर रहे हैं। ऐसे में इस बार ये अपनी चाची के लिए एक हनुमान कह सकते हैं कि हैं, मतलब राम भक्त हनुमान हैं और लगातार क्षेत्र में जा रहे हैं और इनका ये विश्वास है कि कोई तो मसीहा आएगा जो बदलाव लाएगा और उस बदलाव के साथ इस बार बदलने का कितना लगता है कि इस बार का बदलेगा परिदृश्य आने वाला समय होगा जो उदयपुरा वन के लोगों के लिए गरीब गुरबों का हो।
नहीं, मेरा मानना है कि मतदान का जो है सत्तर प्रतिशत मत जो है मेरे जो है पक्ष में होगा और झारखंड प्रदेश में पंचायत समिति सदस्य में सबसे अधिक मतों से जीतेंगे हम लोग। उदयपुरा वन जो है वो झारखंड प्रदेश में जो है रिकॉर्ड बहुमत से जो है चुनाव जीतेगा।
तो ये बदलेगा परिदृश्य।
हाँ, और उसके बाद हम भरोसा दिलाते हैं क्षेत्र की जनता को या तरह से प्रखंड की जनता को कि इस क्षेत्र में लोगों ने जो है अभी तक जो भी जो है जिस प्रत्याशी के पक्ष में जो है मत दिया हो, लोगों ने जो भी भरोसा दिलाया है जनता को, लेकिन हम फिर से दोहरा रहे हैं कि कोई ना कोई जो है मसीहा समय समय पर इस देश में आया है, हमारे इस पृथ्वी पर जो है मसीहा का जन्म हुआ है।
और हम ये भरोसा और विश्वास दिलाते हैं कि हम अपने तरफ से जो है, मेरे तरफ से जो है कहीं कोई कमी नहीं रहेगी इस क्षेत्र में। हमारे तरफ से कोई उदासीन रवैया नहीं रहेगा, हमारे तरफ से कोई भेदभाव नहीं रहेगा, हम कोई पक्षपात नहीं करेंगे और ईमानदारी पूर्वक इस क्षेत्र की जनता का जो है हम सेवा करेंगे। और काम कितना होगा ये तो सरकार के योजना पर निर्भर करता है कि सरकार का कितना योजना यहाँ आवंटित हुआ है। और हम कोशिश करेंगे कि अन्य क्षेत्र में, अन्य अन्य प्रखंड में जो है सरकार के स्तर पर जो भी जो है फंड आवंटित होता है, जो राशि आवंटित होता है, उससे ज़्यादा जो है राशि हमारे तरह से प्रखंड में आवंटित हो, इसके लिए भी हम प्रयासरत रहेंगे। लेकिन जो भी राशि आवंटित होगा उसका जो है वो वार्षिक जो है हम जो है वो लेखा जोखा जो है जनता के बीच जो है पूरे तरह से प्रखंड की जो जनता है, जो भी सरकार से राशि आवंटित होगा और वो राशि कहाँ कहाँ खर्च हुआ है वो सारा वार्षिक जो है हम घोषणा करेंगे। एक सूची बनाए बनाकर जो है जनता के बीच जो है हम उसको प्रेषित करने का काम करेंगे। और किसी भी योजना में कोई भी कमीशन हमारा नहीं होगा और किसी भी पदाधिकारी का कोई कमीशन नहीं बनेगा। ये भरोसा और विश्वास आपको हम दिला रहे हैं।
भरोसा है और विश्वास भी है, और ये भी है कि ईमानदारी पूर्वक काम हो गए। जो कार्य आएंगे, जो सरकार से योजनाएं आएंगी, वो धरातल पर उतरेगी और उसका सीधा जो जो लाभुक है उनके तक पहुंचेगा। यानी भ्रष्टाचार भी खत्म हो गए, योजनाएं भी अधिक जितना बन पाएगा उतना होगा और लोगों का विश्वास भी जीता जाएगा। और ज़रूरत पड़ी तो उसका वार्षिक ब्यौरा में सभी को सामने पटल पर भी रखा जाएगा। ये कहना है जितेंद्र जी का। जितेंद्र जी, आप जनता, अपने क्षेत्र की जनता से क्या अपील करेंगे?
हाँ, उदयपुरा वन पंचायत की जो जनता है, जो मतदाता हैं, उनसे हमारा ये निवेदन है, हम उन लोगों से यह अपील करते हैं कि इस बार का जो निर्वाचन है, जो जनादेश है, जो मत है, वो श्रीमती शकुंतला देवी के पक्ष में, जो क्रम संख्या चार में हमारा जो चुनाव चिन्ह है मोतियों का हार, उस पर जो है अपना बेशकीमती जो है मुहर लगाकर हम लोगों को जो है एक बार अब खुद को साबित करने के लिए, जीतेन्द्र पासवान को साबित करने के लिए हम लोगों से अपील करते हैं, जनता से अपील करते हैं कि एक बार मौका दें ताकि हम खुद को साबित कर पाएँ। अगर आप जनादेश देते हैं, अगर हम चुनाव जीतते हैं और तरस तरसी प्रखंड प्रमुख का पद जो है पर हम आसीन होते हैं, तो ये हमारे लिए एक अवसर होगा खुद को साबित करने के लिए। और यही एक रोड मैप होगा कि हमारा भविष्य जो है, इस क्षेत्र का भविष्य जो है, जनता का भविष्य जो है, कहाँ तक जो है हम उसको ले जा पाते हैं, इसको मतलब कितनी दूर तक जो हम ले जा पाते हैं। और हम आप लोगों से अंत में यह कहकर अपनी बातों को समाप्त करते हैं कि भाव जो है जनप्रतिनिधि का जो है सच्चा होना चाहिए।
अगर भाव सही है, सच है, तो निश्चित रूप से जो है क्षेत्र में विकास होगा और विकास जो होगा वो ईमानदारी के साथ होगा। विकास हो, विकास तो होगा ही होगा, लेकिन अगर दो लाख का योजना है तो वो दो लाख का योजना जो है वो धरातल पर उतरे। ऐसा नहीं है कि दो लाख का योजना है और काम जो है धरातल पर एक लाख रुपया का हो, इसके पक्ष में हम नहीं हैं। और निश्चित रूप से अब तक जो होते आया है कि दो लाख का योजना है लेकिन धरातल पर एक लाख रुपया का ही काम हुआ है, ये मेरे जो है कार्यकाल में नहीं होगा, यह भरोसा और विश्वास दिलाते हैं।
चलिए, भरोसा है और विश्वास है, भ्रष्टाचार मुक्त जो है ये पंचायत समिति क्षेत्र रहेगा। और विश्वास ये भी है कि जो भी योजना और प्रखंडों में होगी, और पंचायत समिति सदस्य का जो क्षेत्र में होगा उससे बढ़ चढ़ कर होगी, कहीं भी भ्रष्टाचार नहीं होगा, ईमानदारी पूर्वक काम होगा। और लोगों से ये भी मतलब ये आश्वासन दे रहा है कि इस बार एक बार इनको मौका दे ताकि ये भी अपनी मतलब अपनी आपको एक चुनाव में जो आप वोट देंगे तो आप भी एक विश्वास के साथ देंगे, तो ये विश्वास पर आपका खरा उतरने की बातें कर रहे हैं जितेंद्र जी। तो आप आप जनता हैं, वोट आपको देना है, एक एक वोट आपको सोच समझ कर देना है, वोट तो देना है लेकिन एक एक वोट समझ के देना। आपका एक वोट आपके पंचायत समिति क्षेत्र के पाँच साल का भविष्य तय करेगा, तो आप सोच समझ कर वोट दें, क्योंकि जनता आप ही है, आपका आपका वोट इस क्षेत्र के भविष्य को तय करेगा। तो आपको चुनना आपको है कि किसे मौका दे किसे नहीं, लेकिन मौका उसे दे जो आपके विश्वास पर खरा उतरे। कैमरामैन कृष्णा के साथ विकास सिन्हा, सिटी न्यूज, तरहसी।